क्रिश को आ गया है काया पर गुसा मोहन जोदारों के बादशा अकबर भड़क गए हैं बॉलिवुट की क्वीन पर कंगना रनौत और रितिक रोशन को लेकर कई किस्से सामने आने लगे जैसा कि सबको पहले पता चल गया था कि दे वर इंटू एन अलीग्ड रिलेशन्शिप उसके बाद कंगना आशिकी 3 में रितिक के साथ आने वाली थी लेकिन उन्हें आशिकी 3 से बाहर निकाल दिया गया तब कंगना ने रितिक पर कॉमेंट किया था that why exes do silly things यानि अपने ex-boyfriend पर कॉमेंट करके कंगना बड़ी मुस्कुराती मी नजर आई यह उसके बाद रितिक ने साफ जवाब देते वे कहा कि his chances of being in a relationship with Pope are higher than any Bollywood actress and that comment was completely dedicated to कंगना दानौत और अब Chris चले गए है next level पर उन्होंने एक legal notice भेज़ दिया है कंगना को a leaguing defamation उन्हें बदनाम करने के लिए कंगना को legal notice भेजा है रितिक रोशन में कंगना ने भी इसका जवाब एक legal notice से ही दिया है यह notice है intimidation और threat का यानि कि कंगना को डराया और थमकाया जा रहा है आखिर ये लडाई कब रुकेगी कब इन दोनों का ये controversial relationship सेटल हो पाएगा ये तो वक्त हमें बताएगा और हम आपको बताएगे